वियर्स पीरेट्स के दिनों में यानि जिन दिनों में महवारी हो रही होती है अगर उन दिनों में शारेलिक संबन बनाये जाएं तो क्या उन दिनों में प्रिग्निंसी हो सकती है या नहीं? आज हम इसी पर बात करेंगे और इसको क्लियर करेंगे वो दिन जिन दिनों में महवारी हो रही होती है नि ब्लीडिंग हो रही होती है उन दिनों में शारिक संबनाने पर प्रिग्निसी होगी या नहीं बहुत कॉमन सवाल है और इसको आप दो तरीके से कैलकुलेट करके समझ सकते हैं वो महिलाएं जिनका पीरिड 28 से 30 दिन का होता है यानी महारी का पहला दिन और उसके बाद जे नेक्स महारी आती है उसके बीच में जो डूरेशन होता है अगर वो 28 से 30 दिन का है तो वो महिलाएं अगर प्रिग्निसी के चांसे ना के बरावर हैं दूसरी महिलाएं जिनका period 20-21 दिन के आसपास रहता है तो ऐसी महिलाओं में periods के दुनों में अगर वो संबंद बनाती है तो उनमें pregnancy के chances है because evolution के जो day होंगे वो periods की तरफ आ जाते हैं यानि जो bleeding हो रही होती ही जिन दुनों में उस तरफ आ जाते हैं साथी साथ जो male sperm जो female body के अंदर रहते हैं उनकी life 5 दिन की होती है तो chances बहुत बढ़ जाते हैं तो ऐसे में safest तरीका तो यही है कि उन दुनों में condom का ही use किया जाए ऐसी महिलाएं जिनका periods बहुत shortest time का यानि भी से किस दिन का है और condom की use करने से दो फाइदे रहते हैं एक तो अच्छाई pregnancy से बचेंगे साथी साथ जो normal infection जो महिलाओं को भी हो सकते हैं normally वो उनसे भी बचती हैं वैल इसके बारे में हमने बहुत detail में videos बनाए हैं periods के safe और unsafe days के बारे में और उसका link मैं नीचे description box में दे दूँगा आप उनको भी जाकर देख सकते हैं साथी साथ अबने एक playlist भी बनाई है जिसमें आप अपनी मरजी के वीडियोस देख सकते हैं जो भी आपका सवाल रहता है जो आप comment option ने करते हो सकता है अलड़ी वो वीडियो पहले हो तो एक बार आप playlist हमारी जो चेक आउट करें साथी साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसको like करके हमें feedback जरूर दे और अगर आप नए है तो चनल के सब्सक्राइब करें और हमारी family में शामले हो और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ तिल दन, keep smiling, see you in next video and bye-bye